हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं, नहीं, हार कर जीतने वाले को सरफराज खान कहते हैं। भारत और इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टेस्ट सीरीज का तीसरा मुकाबला राजकोट में खेला गया। इस मुकाबले के जरिए सरफराज खान ने भारत के लिए अपना इंटरनेशनल डेब्यू किया। सरफराज ने अपनी डेब्यू इनिंग्स में ही धमाल मचा दिया और महज छियासठ गेंदों का सामना करते हुए बासठ रन बना दिए। सरफराज ने अपनी पारी में नौ चौके और एक छक्का लगाया था। सरफराज साथी बल्लेबाज रविंद्र जडेजा के साथ गलतफहमी का शिकार हो गए और रन आउट हो गए। दरअसल 26 साल के सरफराज खान ने यहां तक पहुंचने के लिए लंबी और काफी कठिन राह तय की थी। भले ही सरफराज रन आउट हो गए हों, लेकिन आउट होने के बाद भी उन्हें जीत का सेहरा पहनाने की कोशिश लगातार पूरा देश कर रहा है। सोशल मीडिया पर वो सुबह से ही ट्रेंड कर रहे हैं। सरफराज के यहां तक के सफर में उनके पिता नौशाद खान का अहम रोल है। जब सरवरा, सरफराज को टेस्ट कैप मिली तो नौशाद भी मैदान पर मौजूद थे। बेटे को डेब्यू कैप मिलने के बाद नौशाद काफी इमोशनल हो गए थे। सरफराज खान की कहानी हर तरह से उनके अब्बू नौशाद की कहानी है। ऐसा कभी कभार ही देखा जाता है कि लगभग 70 का औसत रखने वाले बल्लेबाज को पहला टेस्ट मैच खेलने से पहले 45 फर्स्ट क्लास मुकाबले खेलने पड़े हों। यानी सरफराज के करियर में चीजें आसान नहीं हुई। उन्हें नेशनल कॉल अप के लिए काफी इंतजार करना पड़ा। टेस्ट डेब्यू के बाद भी सरफराज का इंतजार उतना जल्द खत्म नहीं हुआ। दरअसल भारत की पहली पारी में रोहित शर्मा और रविंद्र जडेजा के बीच चौथे विकेट के लिए 204 रनों की पार्टनरशिप हुई, जो लगभग 55 ओवर तक चली थी। सरफराज ने पहले दिन का खेल खत्म होने के बाद कहा था, मैं लगभग चार घंटे तक बैठा रहा। मैं सोच रहा था कि मुझे अपने पूरे जीवन में इतना धैर्य रखना होगा, अब मुझे थोड़ा और धैर्य दिखाने दो। सरफराज के टेस्ट डेब्यू पर उनके पिता नौशाद कहते हैं, रात को वक्त चाहिए गुजारने के लिए, सूरज अपने समय पर ही निकलेगा। यानी नौशाद को पूरा यकीन था कि उनका बेटा जरूर एक दिन भारत के लिए खेलेगा। नौशाद खान का सपना भी भारत के लिए क्रिकेटर बनने का था, हालांकि वो जूनियर लेवल से आगे नहीं बढ़ पाए थे। जब नौशाद का ये ड्रीम पूरा नहीं हुआ तो उन्होंने अपने बेटे को क्रिकेटर बनाने की ठान ली थी। इकबाल कामरान को भी कोचिंग दे चुके हैं नौशाद। नौशाद उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन वो अपने बच्चों के करियर को संवारने की खातिर मुंबई में ही बसने का फैसला कर चुके हैं। नौशाद अपनी फैमिली के साथ कुर्ला के टैक्सीमैन कॉलोनी में रहते हैं। नौशाद अपने तीनों बेटे सरफराज खान, मुशीर खान और मोइन खान को खुद ही ट्रेनिंग देते हैं। नौशाद अपने गांव के कई बच्चों को लेकर मुंबई लाए और उन्हें क्रिकेट के गुर सिखाए। वो इकबाल अब्दुल्ला और कामरान खान जैसे स्टार खिलाड़ियों के कोच रह चुके हैं। नौशाद खान की मेहनत रंग लाई, उनके दो बेटे अब भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं।
सरफराज खान ने तो डेब्यू भी कर लिया, वहीं मुशीर खान ने हालिया अंडर 19 विश्व कप में बल्ले से शानदार प्रदर्शन किया। मुशीर ने 60 की औसत से 360 रन बनाए और वो टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में दूसरे नंबर पर रहे। सरफराज खान की बात करें तो उन्होंने अब तक 45 फर्स्ट क्लास मैचों में 3974 रन बनाए हैं, जिसमें 14 शतक और 12 अर्धशतक शामिल हैं। सरफराज खान का उच्चतम स्कोर नाबाद 301 है और औसत लगभग 70 का है। फर्स्ट क्लास औसत के मामले में सरफराज खान दिग्गज खिलाड़ियों को टक्कर दे रहे हैं। कमाल की बात यह है कि पिछले दिनों रणजी ट्रॉफी सीजन को मिलाकर सरफराज का एवरेज 100 से ऊपर रहा। Best batting average first class match minimum 50 पारी। डॉन ब्रेडमैन 234 मैच अट्ठाईस हजार सड़सठ, पंचानवे दशमलव एक चार औसत। विजय मर्चेंट 150 मैच 13,470 रन 71 औसत। जॉर्ज हेडली 103 मैच 9,921 रन करीब करीब 70 औसत। सरफराज खान 46 मैच 3,974 रन करीब करीब 70 औसत। सरफराज खान का रिकॉर्ड क्या है? 46 फर्स्ट क्लास मैच करीब करीब 70 का औसत, 3,974 रन, 14 शतक, 12 अर्धशतक। सैंतीस लिस्टे मैच 34 औसत, दो छह सौ उनतीस रन, दो शतक, 50 आईपीएल मैच पाँच सौ पिचासी रन, 22 औसत, एक अर्धशतक। तीसरे टेस्ट में भारत की प्लेइंग 11 रोहित शर्मा, यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल, रजत पाटीदार, सरफराज खान, ध्रुव जुरेल, रविंद्र जडेजा, रविंद्र अश्विन, कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह। तीसरे टेस्ट मैच में इंग्लैंड की playing 11 Zak Crawley, Brian Duck, Ollie Pope, Joe Root, Jonny Bairstow, Ben Stokes, Ben Foakes, Rehan Ahmed, Tom Hartley, Mark Wood, James Anderson. तो ये पूरा कहीं ना कहीं कहानी, एक सफ़र है सरफराज खान का कि इतनी मेहनत करने के बाद आखिरकार उनका सपना पूरा हुआ और उन्होंने सिर्फ अपना ही नहीं अपने पिता का भी सपना पूरा कर दिया। मुंबई के बल्लेबाज सरफराज खान ने इंग्लैंड के खिलाफ राजकोट में टेस्ट डेब्यू किया था। उन्होंने अपनी पहली पारी में दर्शकों का दिल जीत लिया। सरफराज खान ने टेस्ट करियर की पहली पारी में जबरदस्त बल्लेबाजी की। उन्होंने आक्रामक अंदाज में रन बनाए। इंग्लैंड की गेंदबाजी को पहले दिन के आखिरी सत्र में तहस नहस कर दिया। छियासठ गेंद पर बासठ रन बनाकर आउट हुए। वो शतक नहीं लगा पाए, लेकिन दर्शकों का दिल जरूर जीत लिया। जब वो आउट होकर पवेलियन लौट रहे थे तो स्टेडियम में बैठे सभी दर्शकों ने खड़े होकर तालियां बजाई। सरफराज अपनी पारी में नौ चौके एक छक्के लगाए। वो दिन का खेल समाप्त होने से कुछ देर पहले रन आउट हो गए। दरअसल पारी के बयासीवें ओवर की पांचवी गेंद पर रविंद्र जडेजा स्ट्राइक पर थे। जेम्स एंडरसन की गेंद को उन्होंने मिड ऑन की ओर शॉट खेला। निन्यानवे रन के स्कोर पर थे। जडेजा एक रन लेकर शतक पूरा करना चाहते थे। वो रन लेने के आगे बढ़े और फिर रुक गए। दूसरे छोर पर खड़े सरफराज काफी आगे बढ़ चुके थे। मिडन पर खड़े मार्क वुड ने सीधा स्टंप पर थ्रो मारा। सरफराज अपनी पहली पारी में रन आउट हो गए।
रोहित शर्मा को गुस्सा आ गया। जी हाँ, सरफराज रन आउट होने के बाद काफी निराश दिखे। उन्होंने एक बार जडेजा की ओर देखा, फिर पवेलियन लौट गए। इस बीच कप्तान रोहित शर्मा की प्रतिक्रिया वायरल हो रही है। सरफराज के रन आउट होते ही रोहित गुस्से में आग बबूला हो गए। वो ड्रेसिंग रूम में खड़े थे, उन्होंने गुस्से में अपनी टोपी पटक दी। ऐसा लग रहा था कि वो जडेजा के रन लेने के फैसले से निराश थे। इस कारण सरफराज को अपना विकेट गंवाना पड़ा। वो जिस अंदाज में खेल रहे थे उससे लग रहा था कि वो अपने पहले टेस्ट की पहली पारी में शतक लगा देंगे। हालांकि ऐसा नहीं हो पाया, लेकिन कहते हैं ना, जहां चाह है वहीं राह है। एक ना एक दिन सरफराज सौ जरूर मारेंगे और कहीं ना कहीं ये सपना पूरा कर लेंगे।